नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर और मैं हूं आपके साथ शेरिन और आज हमारे साथ मौजूद हैं aamaadmiparty सरकार में ही रह चुके पूर्व जॉइंट लेवल के कमिश्नर, यानी कि आज हमारे साथ मौजूद हैं एम के गौड़ जी। सर से बात करेंगे कि आज cbi ने Manish Sisodia के लिए शराब घोटाले में कल फिर एक बार जांच के लिए बुलाया है, पूछताछ के लिए बुलाया है, जिस पर Manish Sisodia का कहना है कि मुझे तंग किया जा रहा है क्योंकि मैं दिल्ली के बच्चों को आगे बढ़ाने का काम कर रहा हूं, शिक्षा व्यवस्था को सुधारने का काम कर रहा हूं। और हम सर से ही बात करेंगे क्योंकि सर aamaadmiparty सरकार में ज्वाइंट कमिश्नर रह चुके हैं और ये जो पेपर आप मेरे सामने देख रहे हैं ये कोई मामूली पेपर नहीं है, ये तमाम वो केस हैं, तमाम वो भ्रष्टाचार के मामले हैं, चाहे फिर वो शिक्षा से जुड़े हों या फिर वो लेबर से जुड़े हुए हों, जिनको लेकर सर सुप्रीम कोर्ट से लेकर हाई कोर्ट जा चुके हैं aamaadmiparty के भ्रष्टाचारों को लेकर। सर, आज दिल्ली में शराब घोटाले की बात होती है तो हजारों करोड़ रुपए के जो जनता के टैक्स का पैसा है उस पर भी बात की जाती है। आज अगर cbi इस पर जांच कर रही है, Manish Sisodia को बुलाया गया है, तो Manish Sisodia ये क्यों कह रहे हैं कि एजेंसियां मेरे पीछे लगा दी गई हैं?
देखिएगा, जब सरकार के पास में विभाग होता है और ये विभाग इनका जो शराब जहाँ परोसी जाती है उसके लिए जो मूल्य तय किए गए थे और कमीशन तय किया गया था, ये पहली बार हुआ कि जहाँ पर सरकार ने पार्टिसिपेट किया as a mediator to not only regulate the things but to ensure कि कितना कमीशन दिया जाएगा। और इस कमीशन के चलते जब दो दो रुपया से दस रुपया कमीशन कर दिया गया, तो ये सरकार का जो टैक्स इवेजन जो हुआ उससे जो टैक्स कम हो गया, तो ये एक तो हमारे सरकार के जो हमारा जो जो हमारा एक्सचेकर्स का मनी है वो वो कम कम हो गया। तो इन्होंने ये सोचा कि एक्सचेकर्स का जब पैसा कम हो रहा है तो क्यों ना हम ऐसा करें कि एक बोतल के ऊपर एक और बोतल दें, जिससे कि यहाँ पर पीने वालों की संख्या पहले से डबल हो जाए। सपोज़ दिल्ली में पहले जो कंजम्पशन जो थी वो सौ थी, तो कंजम्पशन को हम बढ़ा देंगे और कमीशन को भी बढ़ा देंगे। एक तरफ तो कमीशन बढ़ जाएगा और दूसरी तरफ कंजम्पशन जो बढ़ जाएगी, तो कहीं आ, आ, किसी स्तर पे जाके ये पता नहीं चलेगा कि दिल्ली की सरकार का जो राजस्व है वो कम हो रहा है। तो ये कारण रहा कि इन्होंने इस तरह की स्कीम बनाई और जब एफआईआर दर्ज हो जाती है तो इन्वेस्टिगेशन शुरू हो जाता है। इन्वेस्टिगेशन में जैसे जैसे उसमें कुछ लोग हैं जो खुद जिन्होंने ये कुछ उस स्कीम के अंतर्गत कुछ जो कंपनियाँ थी उनमें उनमें उनके स्टेटमेंट स्टेटमेंट आए हैं और रिकॉर्ड हो रहे हैं स्टेटमेंट। और जब रिकॉर्ड हो जाते हैं और जब वो सामने कोई चीज़ आती है तो उसकी क्लैरिफिकेशन के लिए ज़रूर बुला बुलाया जाता है। तो CBI का में जाने का मतलब ये था कि राजस्व में घोटाला, राजस्व में घोटाले के कारण अब उनसे पूछताछ दोबारा की जाएगी क्योंकि उनके पास में कुछ और तथ्य आ चुके होंगे अब तक।
जी, जिस तरीके से बार बार पर Manish Sisodia इस जांच को लेकर ये कहते हैं कि केंद्र सरकार ने मेरे पीछे एजेंसियां इसीलिए लगा दी हैं क्योंकि मैं दिल्ली में शिक्षा को आगे बढ़ाने का काम कर रहा हूं और ये पेपर जो मेरे सामने रखे हैं जिसमें खुद आपने खुलासा किया है कि किस तरीके से दिल्ली के स्कूलों का हाल है, बच्चे फेल हो रहे हैं, शिक्षा का स्तर लगातार नीचे गिर रहा है, फिर किस बेसिस पर आज Manish Sisodia ये कहते हैं कि वो दिल्ली के बच्चों को आगे निकालने की कोशिश कर रहे हैं या फिर सबसे अच्छी जो शिक्षा व्यवस्था है वो दिल्ली में है।
देखिएगा, पहले तो जो भी सरकार है पहले तो ये बताए कि कितने नए स्कूल उन्होंने यहाँ बनाए हैं। अब स्कूल एक नहीं बना है, सबको मालूम होना चाहिए। जहाँ जहाँ भी इलेक्शंस होते हैं तो वहाँ ये कहा जाता है कि हमारी शिक्षा प्रणाली बहुत अच्छी है। उस पर मेरा अपना अध्ययन हुआ, आरटीआई के माध्यम से हमने काफ़ी इन्फॉर्मेशन ले ली है, जिसमें ये मालूम पड़ रहा है कि थर्टी परसेंट जो संख्या थी अध्यापकों की वो खाली पड़े हैं, अध्यापकों के पद खाली पड़े हैं और उनको सुचारू रूप से भरा नहीं गया है। जो स्केल में जो अध्यापक होते हैं वो एक एक श्रेणी है और दूसरी श्रेणी है जहां उन्होंने कॉन्ट्रेक्चुअल अपॉइंटमेंट किए हैं। कॉन्ट्रेक्चुअल अपॉइंटमेंट जब होते हैं तो उसमें उनको स्केल नहीं दिए जाते हैं। तो एक तो पैसा बचाने की अगर नीयत से ये काम किया जा रहा है कि उनको रेगुलर नहीं किया जाएगा या रेगुलर पद नहीं भरे जाएंगे, तो ये भी एक बहुत बड़ी बात है। इसके पीछे क्या कारण है, क्योंकि ये जितने भी अध्यापक आए थे वो मेरिट पे नहीं आए थे, वो मात्र एग्ज़ाम पास करके आए थे। They are well qualified but there was no competition. Competition में होता है कि अगर सौ अप्लाई करते हैं तो उसमें से पाँच या दस जो पोस्ट होती हैं भरी जाती हैं, बाकी सबको नौकरी नहीं मिलती है। यहाँ पर तो जिसने चाहा कि मैं अब इसमें कॉन्ट्रेक्चुअल लेबर में ही अप्लाई कर दूं, कॉन्ट्रेक्चुअल टीचर की जॉब पे अप्लाई कर दूं, तो उन्होंने सोचा कि कुछ नहीं मिल रहा तो कॉन्ट्रेक्चुअल में ही चले जाते हैं। आज की तारीख में उनकी जो उनका वेतन जो है वो करीब तीस हज़ार रुपये है, और जबकि जो रेगुलर जो टीचर होते हैं टीजीटी और पीजीटी, उनका लाख और डेढ़ लाख तक का वेतन है। तो आप देखिएगा कि जब अध्यापक ही खुश नहीं होंगे, दिल्ली का अध्यापक आज की तारीख में जिसके लिए कहा गया था कि हम जब आएंगे तो हम इनको रेगुलर करेंगे, और रेगुलर करने के लिए कोई इनके पास में कोई स्कीम नहीं है। अब वो अध्यापक खुद ही सड़कों पे आ जाते हैं। अब जो अध्यापक सड़कों पे आके अपनी, अपने लिए लड़ाई लड़ेगा तो वो जो स्कूल का छात्र है उसके लिए कैसे उसको पढ़ाने के लिए वो किस तरह से आप उसको बाध्य कर सकते हैं मेरिट पे, क्योंकि टीचर्स नहीं आए हैं और स्कूलों की संख्या नहीं बढ़ी है। यही एक विषय नहीं है, इसके साथ में विषय ये है कि अखबारों में जब रिज़ल्ट आता है तो दसवीं का और बारहवीं का रिज़ल्ट आता है, तो दसवीं का और बारहवीं का रिज़ल्ट कैसे बढ़िया किया जाए, इसके लिए इस सरकार ने बहुत बढ़िया प्रयास किए हैं। इसमें क्या किया गया है कि जो स्कूल में जो नौवीं क्लास के छात्र होते हैं उनको फेल कर दिया जाता है, फेल हो जाते हैं आ, या कर दिया जाता है। अब क्योंकि प्रमाण उसके लिए साक्ष्य होना ज़रूरी है, लेकिन साक्ष्य इतना स्ट्रॉन्ग साक्ष्य हमारे पास में है। जब हमने आरटीआई में एप्लीकेशन लगा के पूछा तो ये एक स्कूल है, government boys senior government boys secondary school Seelampur. इसमें आप अगर आपके सम्मुख में आपको करता हूँ, इसमें क्लास नाइन के अंदर दो सौ चौरानवे बच्चे फेल हुए हैं। आप थोड़ा दिखाएं इसको, दो सौ चौरानवे बच्चे क्लास नाइन में फेल हुए हैं और कक्षा दस में अठहत्तर बच्चे फेल फेल हुए हैं। एक ही स्कूल में अगर फेल होने की संख्या ये है तो कौन सा स्तर अच्छा हो रहा है या बढ़िया हो गया है आपके आते। एक ये जीनत महल का स्कूल है, जीनत महल, ये पुरानी दिल्ली में है। यहाँ पे अल्प संख्यक संप्रदाय के बहुत कमज़ोर वर्ग के बच्चे बच्चे यहाँ पे आते हैं। 2014 और 15 इसमें जो फेल जो हुए उन बच्चों की संख्या इसमें आ रही है क्लास नाइन में 140 2014-15 में। उसके बाद में 2015 में यह संख्या बढ़ के हो जाती है 174। 2016 में 17 में यह संख्या हो जाती है 212, 17-18 में इसी प्रकार से एक सौ अड़सठ, एक सौ पचपन। यह यह आपके पास में आरटीआई की फिगर है, आप देख सकते हैं। ये आरटीआई स्कूल के जो प्राध्यापक हैं उन्होंने और जो डिप्टी डायरेक्टर हैं उनके सिग्नेचर से मैंने हमें प्राप्त हुई है। तो शिक्षा का स्तर तो आप कृपया ना बोलें, आप ये बताएं, क्योंकि मैं श्रम विभाग में रहा हूं, तो वहाँ पर श्रम और एम्प्लॉयमेंट एक ही डिपार्टमेंट होता है, एक ही सेक्रेटरी होते हैं उस विभाग के।
उस जब से इन्होंने इस कार्यभार अपना संभाला है, आठ नौ वर्ष होने जा रहे हैं, इन आठ नौ वर्ष में इन्होंने सरकार के अंदर जो रेगुलर पद थे वो धीरे धीरे कम होते चले जा रहे हैं, उनकी आ, उनको भरा नहीं जा रहा है। बात यह है कि सरकार के पास में जब उनका बजट अस्त व्यस्त हो जाता है तो उन वो सोचते हैं कि अगर इनको रेगुलर स्केल में नौकरी दी जाएगी तो तीन गुना सैलरी दी जाएगी, तो क्यों ना ये सैलरी बचा ली जाए। तो अब क्या हो रहा है कि बैकडोर एंट्री हो रही है, ठेकेदार कॉन्ट्रेक्चुअल लेबर ये पीछे से भर्ती हो रही है और वो सरकारी दफ्तर में काम कर रहे हैं। और बड़े आश्चर्य की बात है कि जो प्राइवेट कंपनी के ठेकेदारों के माध्यम से यहाँ पर स्कूल में जो नौकरी दी जा रही है, उनके हाथ में सरकारी फाइलें भी दी दे दी जाती हैं और नोट शीट का जो पोर्शन होता है, आपने देखा होगा कि हरे रंग की एक नोट शीट होती है जिसमें के, केवल सरकारी अधिकारी को उस पर लिखने का अधिकार अधिकार है, उसको प्रपोजल देने का अधिकार है, उसके लिए कोई सबमिशन जो भी होती है नोट शीट पे की जाती है। अगर उस सरकारी नोट शीट के ऊपर प्राइवेट कंपनी के ठेकेदार के आदमी उस पर काम कर रहे हैं, जिनका अभी तक ना तो मेडिकल हुआ है, ना उनका ना पुलिस वेरिफिकेशन हुआ है, उनकी आयु का नहीं मालूम है, क्योंकि उन्होंने कहाँ कहाँ काम किया, उनके पीछे क्या अनुभव रहा, वो कितना मेरिट पे काम कर सकते हैं, तो वो तो वही काम करेंगे जो उनको कहा जाएगा, क्योंकि उनकी कॉन्ट्रेक्चुअल की जॉब रही जॉब है, उनको कभी भी निकाला जा सकता है। तो अगर ये जॉब की बात करें तो वहाँ पर जो मेरे पास में आंकड़े एम्प्लॉयमेंट से आए हैं, वहाँ पर वर्ष में मुश्किल से दो तीन हजार पद जो है भरे गए हैं सरकार द्वारा। और आज की तारीख में जो दिल्ली की बड़ी प्रॉब्लम है वो अनएम्प्लॉयमेंट की है, कॉन्ट्रेक्चुअल लेबर की है। आज की तारीख में दिल्ली के अंदर जो जो पद खाली रहते हैं उसमें जल्दी से कॉन्ट्रेक्चुअल लेबर भर दी जाती है। लेकिन ये एक उपाय नहीं है, ये एक टेम्परेरी कोई हो सकता है, लेकिन नौ वर्ष लगातार ठेकेदार के कर्मचारी अगर नोट शीट पे लिखकर प्रपोजल भेज रहे हैं आगे, तो वो एक दखलंदाजी है सरकार के कामकाज में, मेरा ये कहना होगा।
सर, आप सुप्रीम कोर्ट से लेकर हाई कोर्ट दोनों ही कोर्टों में आप लीगल प्रैक्टिस भी कर रहे हैं। आज अगर एजेंसियाँ हमारी, जो एजेंसियाँ अगर जाँच कर रही हैं किसी भी मामले को लेकर, तो ये क्यों कहा जाता है कि केंद्र सरकार हमारी सरकार गिराने का प्रयास कर रही है? किसी भी अगर कोई भ्रष्टाचार निकलकर सामने आया है तो उसमें जाँच पूरी क्यों नहीं होने देते हैं ये aamaadmiparty के तमाम नेता, चाहे फिर वो Manish Sisodia हो या फिर खुद मुख्यमंत्री हो? ये क्यों कहा जाता है कि केंद्र सरकार आ, हमारी सरकार गिराने के लिए ये सब कर रही है और CBI भी केंद्र सरकार के कहने पर ही नोटिस भेज रही है, एलजी भी हमें काम नहीं करने दे रहे हैं?
देखिए, ये सब जांच एजेंसियां अपना काम करती हैं, क्योंकि इनके, इनमें जो अधिकारी हैं नियुक्त हुए हैं वो जानते हैं कि किस केस में किस तरह से कोई जांच की जाए। अगर इसमें खामियां पाई जा रही हैं तभी ये केस जो है आगे चलेगा। अगर ये समझते हैं कि अगर कि केंद्र के ऊपर निशाना लगा के हम जांच को रुकवा लेंगे तो ये इनकी भूल है। अभी आपको मालूम है लालू यादव जेल में रह के आए हैं, एक हरियाणा के मुख्यमंत्री भी जेल में रह के आए हैं, तो क्यों नहीं ये अपनी जांच होने देते हैं। एक बात असल में ये है कि इनको बहुत डर है क्योंकि खुलासा हो चुका है, क्योंकि उस खुलासे में जो भी लोन जिसने स्कीम बनाई थी, that person is also being inquired, and at the same time who, who uh, were the party to this scam, they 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 are uh, within the uh, purview of uh, the uh, investigation. तो अब ये देखा जाएगा कि इन्वेस्टिगेशन में जब चीज़ें आ रही हैं तो आप जाइए इन्वेस्टिगेशन में अपनी बात कहिए, जो भी आपको कहना है। आप संकोच क्यों करते हैं? आप अपने साथ में भीड़ लेके चलते हैं, आप बड़ा नेता बनना चाह रहे हैं। अरे आप अकेले जाइए, गाड़ी में बैठिए, जाइए और उसके बाद में आप अपनी बात कह के आइए, उसमें जो भी आपको कहना है जांच एजेंसी अपना काम करेंगी।
जांच एजेंसियों को लेकर बार बार दिल्ली के मुख्यमंत्री का भी सर अभी ईडी की चार्जशीट में नाम आया था, तो उन्होंने कहा कि सरकार गिराने का प्रयास हो रहा है। आप खुद सरकार का हिस्सा रह चुके हैं, जॉइंट कमिश्नर रह चुके हैं, तो क्या आपको लगता है कि सरकार को कोई केंद्र सरकार गिराने के लिए ये सब करेगी अगर किसी घोटाले की जांच हो रही है तो?
देखिएगा, सबका अपना अपना अधिकार है, लेफ्टिनेंट गवर्नर का अपना अधिकार है और दिल्ली की जो स्थिति है वो पूर्ण राज्य की स्थिति नहीं है। इसमें जो डिवीजन ऑफ पावर है वो बिल्कुल साफ है और उसमें एलजी अपना काम कर रहे हैं और ये अपना काम करें। अभी तो ये मालूम पड़ा कि कुछ जो पद थे, जो एजुकेशन डिपार्टमेंट में प्रिंसिपल के पद थे, करीब तीन सौ साढ़े तीन सौ पद थे, वो भी पाँच साल से वो खाली पड़े थे। एलजी ने फाइल मंगाई है और उसमें कुछ पद जिनमें दो साल से तक का समय था उनको भर दिया गया है। तो अब ये प्रश्न ये उठता है कि आप उनको प्रपोजल को आगे भेजते नहीं हैं, एलजी को काम नहीं करने दे रहे हैं। क्या ये सही नहीं है कि पद भर गए प्रिंसिपल के, करीब 200 प्रिंसिपल के पद भरे हैं, तो ये तो बहुत अच्छा एक एलजी की तरफ से कदम हुआ, तो इसको उनको भी अप्रिशिएट करना चाहिए। I will definitely say that schools की अंदर अगर प्रिंसिपल नहीं है तो एक वातावरण कुछ और होता है। जब स्कूल में प्रिंसिपल आ जाते हैं तो वातावरण टीचर्स के लिए और स्टूडेंट्स सब के लिए एक बदल सा जाता है। इन, इनका मतलब कहने का मेरा मतलब ये है, अनुशासन स्कूल में आ जाता है।